मुंबई में उत्तर पश्चिम लोकसभा की सीट 2014 में Shivsena ने जीती, 2019 में Shivsena ने जीती, तो 2024 में यह तय हुआ कि महाविकास आघाड़ी की तरफ से शिवसेना उद्धव बाला साहब ठाकरे के उम्मीदवार अमोल भैया कीर्तिकर चुनाव लड़ेंगे। Congress पार्टी को यदि लगता तो Congress पार्टी जरूर उस पर विचार करती, लेकिन Congress ने सहमति से बात माना कि हाँ आपका अधिकार है, आप चुनाव लड़िए। ऐसे में Congress के नेता यदि Sanjay Nirupam जी रोज टेलीविजन में आकर, सोशल मीडिया में आकर यह बात कहेंगे कि अमोल भैया कीर्तिकर के ऊपर जांच शुरू है, ईडी उनको पकड़ने आई है। देखिए भैया, किसी के ऊपर जांच शुरू होने से दोषी नहीं हो जाता। जिस प्रकार ईडी और सीबीआई का दुरुपयोग केंद्र सरकार कर रही है, सीधी सी बात है कि हमारे उम्मीदवार को डराने के लिए, धमकाने के लिए, दबाव बनाने के लिए कर रही है, इससे वो दोषी नहीं हो जाते। रही बात आपके प्रचार करने की न करने की, वो आपका व्यक्तिगत फैसला होगा। Congress पार्टी संपूर्ण रूप से महाविकास आघाड़ी में है, Shivsena के उम्मीदवार के साथ है। Congress का शीर्ष नेतृत्व Shivsena के शीर्ष नेतृत्व के साथ संपर्क में है। आपके ऊपर अन्याय हो रहा है, यदि आपको टिकट नहीं मिल रहा है तो आप Congress पार्टी से जाकर कहिए, आप Congress पार्टी पर दबाव बनाइए, न कि टेलीविजन में आकर आप दबाव बनाते हैं। और हम एक महाविकास आघाड़ी में हैं, आप एक ऐसे आरोप लगा सकते हैं कि हम मदद करेंगे कि नहीं करेंगे। पार्टी मदद करती है ना, पार्टी ने तय किया है कि यह संयुक्त उम्मीदवार है। और आप तो बार-बार कह रहे हैं कि सात दिन के अंदर मैं अपने विकल्प ओपन रखा हूं, इसका मतलब आपकी किसी और दल से बातचीत चल रही है। जब किसी और दल से बातचीत चल रही है, आपके विकल्प खुले हैं, तो आप उस तरफ जाइए, आपको शुभकामना है, लेकिन हमारे उम्मीदवार के प्रति नफरत फैलाने का काम न कीजिए।